चित्वग्गो धंपद नंबर गाथा कथा 37 37 नंबर ये 37 नंबर की जो कथा है और गाथा है ये बड़ी इंट्रेस्टिंग और बहुत ज्यादा मज़दार है अगर आपने सेख चिल्ली का नाम सुनाओ या एक सेख चिल्ली की कहानी जो बच्पन में सुनाई जाती है तो वो कहानी इसी कहानी का एक अलग रूप कहस कह सकते हैं या उस कहानी से मिलती जुलती कहानी कह सकते हैं एक संग रखित सावत्थी के अंदर संग रखित तरके एक भिक्कु थे जो विन्य के नियम के बड़े पक्ये थे धम के नियम, संग के नियम बहुत ज़्यादा सेक्षर पालन करते थे जैसे भगवा ने, भगनवान ने भगनवन्तु ने विदान तगू ने बता दिये वैसे ही बिल्कुल सेक्षर पालन क्या करते थे उनकी एक बहन थी बहन को पालिक अंदर भागिन बोलते हैं तो उनकी जो भागिन थी उसको एक बेटा हुआ और चुकी संग रखित भिक्कू बन चुके थे और बड़े नामी भिक्कू थे इसलिए उनकी बहन ने अपने पुत्र का नाम उसी जो भाई थे यानि जो संग रखित भिक्कू थे उनके उपर रखा तो उनका नाम पड़ा बच्चे का नाम पड़ा भागिने संग रखित यानि के भागिन का बेटा संग रखित भागिने जब बड़ा हुआ तो अपने मामा को देखके उसका मन भी धमो में जाने के लिए मचले लगा और उसने भी जो संपदा है वो ली और वहाँ सामनेर का जीवन व्यतित करने लगा साधना में रत रहने लगा जब वो भागिने संग रखित यानि संग रखित का जो भाँचा था उनकी जो बहन का लड़का था जो सामनेर हो गया जब वो एक गाओं में ठहरा तो वहाँ वर्सावास का समय चल रहा था वर्सावास के समय उसको दो चीवर दान में मिले दो चीवर दान में मिलने पे एक चीवर उसने रखा अपने मामा के लिए क्योंकि मामा से वो बहुत ज़्यादा प्रिदित था मामा उसके लिए सब कुछ थे, बड़ी सद्धा थी, बहुत ज़्यादा मामा का मान था, सम्मान था, तो उसने कहा कि मामा को एक चीवर दूँगा, तो मामा खुश होंगे, तो उसको अच्छा लगेगा, ऐसा मन में बना के उसने चीवर को समाल के रखा, और जब वो सावित्थी पहुँचा, तो वहाँ जाके उसने वो चीवर अपने मामा को दिया, चुकि मामा संग के नियमों, धम के नियमों के बहुत पक्के पालक थे, उन्होंने कहा कि मेरे पास तो चीवर है और आभी वो फटा नहीं है, इसलिए मुझे चीवर की आवशकतर नहीं है, जिस किसी और भिक्कों को चीवर की आप सकता है आप उसको दे दो या इसे संग में जमा करा दो ये सुनकर तुकि जो भागी ने संग रखे था वो छोटी उमर का था अभी बच्चा था तो उसके दिल को बहुत ठेस लगी उसे सोचा के मामा जी मुझे बहुत ज़्यादा तारीफ करेंगे बहुत प्यार से देखेंगे बहुत मान समान देंगे बड़ी बुरी बुरी प्रसंसा करेंगे और यहां तो सारा उल्टा हो गया उन्होंने एक तैसे तुदकार दिया और ये उसके मन को बहुत ज़्यादा खेस लगी उम्मीद से परे जो बाते जो इक्छा उसके उत्पन होई थी जो राव उत्पन हुआ था उसके विप्रीत उसके बिलकुल उलट बात होगी बात उसके मन में रही एक दिन वो जब उसके मामा संगरखित सो रहे थे जो भिक्कु थे तो वो उनके उपर पंखा जल रहा था हवा कर रहा था हवा करते करते उसको यहां ध्यान आया कि यहां मेरी कोई जतनी है और यहां मुझे कोई फाइदा नहीं हुआ क्योंकि मेरे बामा ने मेरी कुछ बात रखी नहीं मेरा बड़ा दिल तूटा है मुझे ग्रस्त आस्रम में चले जाना चाहिए मुझे शादी करेनी चाहिए और शादी करूँगा तो मेरे बच्चे होंगे बच्चे होंगे घर ग्रस्ती होगी घर ग्रस्ती होगी तो मेरी पत्नी होगी पत्नी होगी तो बच्चा होगा बच्चा होगा तो बच्चे को लेकर हमाएंगे बच्चा हाथ से छोड़ जाएगा या गाली से गिर जाएगा मैं बच्चे को अपनी पत्नी से मागूंगा और वो देगी नहीं इस चिना जप्टी में बच्चा गिर जाएगा और ऐसा सोचते सोचते बच्चा उसके सपनों में गिर जाता है और गिरने के बाद में उन दोरों में आप जगडा होता है और वो डंडा उठा के अपनी पत्नी को मारता है उधर वो सपने में डंडा मारता है इधर सच में जो वो पंखा जल्दा है वो पंखा अपने मामा के उपर मार देता है मामा चुकि पार गामी है दूर तक का देख लेते हैं तो वो कहते हैं कि तुम सपने में जिसका सपना ले रहे थे तुमने उसकी बजाय मुझे डंडा मार दिया, मुझे पंखा मार दिया उसे ये सुनकर के मामा को कैसी पता चला कि मैं सपने में कोई बात ऐसा सोच रहा था कर रहा था, बड़ा डर लगा और वो वहाँ से भागने लगा तो कुछ भिको ने उसको पकड़ कर भगवान के सामने पेस किया तब भगवान ने ये गाथा कही साविध्य के अंतर गाथा इस प्रिकार है दूरंग गमंग एक चरंग ए सरीरंग गुहा सयंग ये चित्तंग सैयमेसत उंती मोखंती मार बंधना दूरंग गमंग दूरंग गमंग का मतलब है दूर तक जाने वाला ये जो बता रहे हैं भगवान गाथा में ये चित्त की और मन की बात बता रहे हैं दूरंग गमंग यानि के ये दूर तक चला जाता है आपने भी देखा होगा कि मन कभी घर में हैं कभी बाहर है, कभी छुट्टियों में जहां बिदाईयां वहा है, कभी अमरीका के सपने हैं, कभी जापान के हैं, कभी अंत्रिक्ष के हैं एक सेकिन में कहीं का कहीं पहुंच जाता है, यानि दूरंग मन है, दूर तक जाने वाला मन है, चित्त है, माइंड है एक चरंग एक चरंग का मतलब है कि अकेला चरता है यानि अकेला ही जाता है साथ किसी को लेकर ही जाता अकेला ही दूर दूर तक भर्मन करता है ए सरीरंग ए सरीरंग का मतलब है कि इसका सरीर साथनी होता यानि सरीर वहीं देता है और ये दूर तक चला जाता है और अकेला जाता है गुहा सयंग गुहा माने जो होता है गुफा होता है और सयंग माने उसमें रहने वाला होता है यानि कि ये गुफा में रहता है छुपकर रहता है किसी को दिखाई नहीं देता यानि कि मन आपका कहां से कहां पहुँच गया अकेला जाता है सरीर यहीं है और छिपके जाता है किसी को पता भी नहीं चलता जैसे आप अचानकी से पूछते हैं गरे भई आपका ध्यान कहा है आप कहां सोचेते कहां गुम हो गए कहां की सेर कर रहे हो चित्त चलता रहता है, मैंट चलता रहता है, ये चित्तंग संयम मेसंती, संयम मेसंती का मतलब है, ये चित्तंग यानि जो मन है, ये माने जो और चित्त माने मन है, मेसंती, मेसंती का मतलब कि जो इसको संयत में करेगा, इसको काबू में करेगा, इसको बंधन में करेगा, इसक मन को कंट्रॉल करेगा अपना साध लेगा अपने वस्मे कर लेगा मुखंती मार बंधना मुखंती बार बंधना का मतलब है कि वो मुख को प्राप्त कर लेगा वो मुख्ध हो जाएगा किस से मुख्ध होता है किस से मार बंधन से मार से के बंधन से मार बार बार आएगा मार क जो वीडियो मैंने बनाया है वो जरूर आप देखें उसमें मैंने बताया है कि मार इतने प्रकार का होता है और बहुत important है मार का धम अगर सीखना है तो मार के वारे में जानकारी होनी चाहिए दस प्रकार की मार है वही मार चलीगी दुनिया में हर एक मनुस्य में चाहिए वो अंग्रेज है चाहिए फ्रेंच है चाहिए जर्मन का है चाहिए अरब का है इरान का है उर्दू का है हिंदू है मुसल्मान है जेन है सिख है इसाई है पार्सी है जीूज है किसी जादी, किसी धरम का सिर्फ मनुस्य है चाहे पड़ा हुआ है या अनपड़ है या चोटा है या बाय है दस परकार से दुख आता है मनुस्य के सरीर में उसको मार बोलते हैं यानि वो मार के बंदन से मुक्त हो जाएगा दुख के बंदन से मुक्त हो जाएगा जो अपने मन को सहियत कर लेगा कंट्रोल कर लेगा क्योंकि ये मन बहुत दूर तक जाता है अकिला जाता है ये मिना सरीर के जाता है और ये छुप कर जाता है जैसे गुफा में रहता है ऐसा करके उन्होंने गाथा का अर्थ बताया और गाथा बताई जो बहुती प्रमुक गाथा है चित्वक्की गाथा नंबत 37, 37 धन्यवाद संखन शरनं गर्चामे उताउ शरनं गर्चामे थाम शरनं गर्चामे अर्चामे